Hello everyone, welcome to my channel GK and GS with Abhi. आज हम January 2022 का current Affairs का Important question डिस्कस करेंगे। अगर आप यूपीएससी, बीपीएससी, यूपीपीसीएस या फिर किसी भी स्टेट पीसीएस या फिर ssc, रेलवे या किसी भी एग्ज़ाम के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो ये आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होगा। अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके। अगर आपने पार्ट वन इसका नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इसमें मैंने टोटल 50 क्वेश्चन डिस्कस किए थे। तो चलिए बढ़ते हैं आज के सेशन की तरफ। Question number one, which of the following countries doesn't share border with Gulf of Aden? Option is Djibouti, Somalia, Yemen या फिर Saudi Arabia. The correct answer is option number D, that is Saudi Arabia. यहाँ पर आप देखिए मैप में ये है, ये रहा हमारा गल्फ ऑफ एडन। यहाँ पर कौन सा कंट्री है? जिबूती है। नॉर्थ, नॉर्थ में यमन है, वेस्ट में जिबूती है और साउथ में सोमालिया है। ओके, ने, तो नेक्स्ट क्वेश्चन के लिए मूव करते हैं। In which year Russia annexed Crimea? Russia Crimea को कब एनेक्स्ड किया था? 2000, 2010, 2014 या फिर 2020? इसका करेक्ट आंसर है option number C, that is 2014। चलिए अब इसके बारे में जानते हैं। As part of the Soviet Union, Ukraine was the second most powerful Soviet republic after Russia. मतलब जब यूक्रेन यूएसएसआर का पार्ट था तो second most powerful Soviet republic था रसिया के बाद। और ये स्ट्रेटजिकली, इकोनॉमिकली और कल्चरली बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और 2014 में रसिया ने क्रीमिया को एनेक्स कर लिया, जीत लिया और अपने में मिला लिया। और ये देखिए रसिया, यूक्रेन और क्रीमिया कहाँ है। यूक्रेन का साउदर्न मोस्ट पार्ट जो ब्लैक सी से टच कर रहा है, देख रहे हैं यहाँ पर सी ऑफ एजोव भी है। ये रहा हमारा क्रीमिया और यहाँ ये राइट मोस्ट में आप देख सकते हैं ये रसिया है। तो चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। How much percent of country's trade volume is being undertaken through maritime transport? हमारा टोटल जो ट्रेड वॉल्यूम है वो कितना परसेंट मेरीटाइम ट्रांसपोर्ट के थ्रू किया जाता है?
95%, 80%, 75% या फिर 60%। The correct answer is option number A, that is 95%. 95% of country's trade volume and 70% of trade value. अगर ट्रेड वैल्यू पूछा जाता है तो 70% और ट्रेड वॉल्यूम पूछ रहा है तो 95% is being undertaken through maritime transport. ठीक है, next question, who has been appointed as the new chief economic adviser? Recently किसको न्यू चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर नियुक्त किया गया है? T S Tirumurti, Vikram Misri, V Anantha Nageswaran या फिर प्रदीप कुमार रावत। आंसर है option number C, that is V Anantha Nageswaran. अब बाकी के बारे में जानते हैं क्या क्या है, ये लोग भी इम्पोर्टेंट है। टी एस तिरुमूर्ति जो है ये इंडिया का permanent representative to UN assume chair of, ये यूएन काउंटर टेररिज्म कमेटी जो बनाया गया है इसको, इसका एक परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव है ये इंडिया की तरफ से। दूसरा है Vikram Mishra Misri, Vikram Misri appointed deputy national security adviser, इनको क्या बनाया गया है? डिप्टी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर। और तीसरा है प्रदीप कुमार रावत जो कि चाइना के इंडिया का एम्बेसडर है, कहाँ अभी है नियुक्त है? चाइना में। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which statement is incorrect about bomb cyclone? Bomb cyclone के रिगार्डिंग कौन सा स्टेटमेंट गलत है? It is a mid latitude cyclone, या फिर ये हाई प्रेशर इसका सेंटर पे होता है, हाई प्रेशर एट सेंटर, या फिर हैव कोल्ड एयर फ्रंट्स, या फिर फॉर्म एट हायर लेटीट्यूड। अब मिड लैटिट्यूड साइक्लोन या फिर high pressure at its centre, या फिर have cold air and fronts, या फिर फॉर्म एट हायर लेटीट्यूड्स। इसका करेक्ट आंसर है option number B, that is high pressure at its centre. इसका मतलब क्या हुआ कि हम मैंने इनकरेक्ट पूछा था तो इसका सेंटर पे हाई प्रेशर नहीं बल्कि लो प्रेशर होता है। क्या होता है? It has low pressure at its centre. जानते हैं बॉम्ब साइक्लोन कैसे अकर होता है? Generally a bomb cyclone happens when atmospheric pressure in the middle of the storm drops at least 24 millibars over 24। मतलब 24 घंटे में अगर 24 मिलीबार ड्रॉप कर गया स्टॉर्म का एटमॉस्फेरिक प्रेशर, ये क्या करता है? क्विकली इंटेंसिटी क्विकली इंक्रीज हो जाता है। Then after it lower the pressure the stronger the storm. जितना प्रेशर लो होगा उतना स्टॉर्म स्ट्रोंगर हो जाएगा। और ये जनरली कब फॉर्म होता है? It form during winter.
So move to next question. Which player won record twenty first grand slam title? इनमें से कौन सा प्लेयर है जो twenty first grand slam title जीते हैं? रॉजर फेडरर, नोवाक जोकोविक या फिर डैनियल मेडवेदेव या फिर Rafael Nadal. Roger Federer, Novak जोकोविक, Daniil Medvedev या फिर राफेल नडाल। इसका करेक्ट आंसर है option number D, that is Rafael Nadal. Recently Rafael Nadal also won Australian Open 2022। Rafael Nadal और ये इसको जीतने के बाद ये टोटल ट्वेंटी मतलब 21 स्लैम टाइटल जीत लिए और ये इकलौता प्लेयर है जो टोटल 21 स्लैम टाइटल जीते हैं। और ऑस्ट्रेलियन ओपन 2022 में ये किसको हराए थे? डेनियल मेदवेदेव को। Okay, next question is bad bank was first announced by. Bad bank किसके द्वारा फर्स्ट अनाउंस किया गया था? आरबीआई, चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर या फिर मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस या फिर प्राइम मिनिस्टर। इसका करेक्ट आंसर है option number C, that is ministry of finance. Finance minister in the union budget 2021, मतलब पिछले साल के बजट में इन्होंने पहली बार टर्म यूज़ किया था बैड बैंक। अब बैड बैंक क्या होता है? It is a bank that buys the bad loans of other lenders and financial institutions to help clear their balance sheet. मान लीजिए आप किसी बैंक से लोन लिए हैं और आप बैंक जो है वो बैंक आपसे रिकवर नहीं कर पा रहे, तो वो बैंक जो है बैड बैंक को दे देगा और वो फिर बैड बैंक जो है वो आपसे रिकवर करेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। World neglected tropical days will be celebrated on. World neglected tropical disease days कब सेलिब्रेट किया जाएगा? थर्टी जनवरी, थर्टी फर्स्ट जनवरी या फिर फिफ्टीन जनवरी या फिर ट्वेंटी फाइव जनवरी। इसका करेक्ट आंसर है option number A, that is thirty January. In seventy fourth world health assembly जो 2021 में हुआ था उसमें डिक्लेयर किया गया था कि every thirty January will be celebrated as world neglected tropical disease day. और इसका थीम क्या है? Achieving health equity to end the neglect of poverty related diseases. Okay, next question की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, India's first graphene innovation centre, that is India innovation graphene centre will be established in which state? कौन से स्टेट में इंडिया इनोवेशन ग्राफीन सेंटर बनाया जाएगा? कर्नाटका, गुजरात, केरला या फिर महाराष्ट्र?
तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, that is Kerala. Kerala में कहाँ बनाया जाएगा? थ्रिसूर। और अब जानते हैं ग्राफीन के बारे में। It is the thinnest and strongest material in the world. ये क्या थिनेस्ट एंड स्ट्रॉन्गेस्ट मटेरियल है and has good chemical stability. और क्या हो सकता है? High electrical conductivity. Okay guys, यहाँ से भी क्वेश्चन आ सकता है ग्राफीन के बारे में, तो इसलिए मैंने इसके बारे में थोड़ा बता दिया ताकि अगर यहाँ से भी क्वेश्चन आए तो आप लोग सॉल्व कर सके आसानी से। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Tiwa community is found mainly in which state? Tiwa community किस स्टेट में फाउंड किया जाता है मेनली, ज़्यादा मुख्यतः किस स्टेट में पाया जाता है? असम, मध्य प्रदेश, जम्मू कश्मीर या फिर राजस्थान? इसका करेक्ट आंसर है option number A, that is Assam. और इनको और एक नाम से बुलाया जाता है, दैट इज लालोंग। और ये मेनली असम और मेघालय में पाए जाते हैं। Next question is which countries are part of Tapi pipeline? Recently news में था कि तापी पाइपलाइन में बनाया गया है, तो देख ये कौन-कौन से कंट्री से होकर गुजरेगी? पहला ऑप्शन है इंडिया, अफगानिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, पाकिस्तान। दूसरा है ईरान, अफगानिस्तान, तुर्कमेनिस्तान, पाकिस्तान, या फिर तीसरा टर्की, ईरान, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, या फिर टर्की, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया। इसमें आपको एक हिंट देते हैं, इसमें आप टी ए पी आई नाम से भी आप गेस कर सकते हैं कि क्या ऑप्शन हो सकता है। इसका करेक्ट आंसर होगा option number A, that is Turkmenistan, Afghanistan, Pakistan, India. इसको पीस पाइपलाइन भी बोला जाता है। अगर आपसे ये भी पूछ लिया जाए कि पीस पाइपलाइन किसको बोला जाता है, तापी पाइपलाइन को। या फिर ये भी पूछा जा सकता है कि पीस पाइपलाइन कौन-कौन से देश से होकर गुजर, गुजरती है, तो वो भी क्वेश्चन में आप तापी पाइपलाइन ही है, सेम है इसका नाम। It is 1814 kilometre natural gas pipeline. किसी से रिलेटेड? नेचुरल गैस पाइपलाइन है that originates from Turkmenistan and passes through Afghanistan and Pakistan to reach India. ये तुर्कमेनिस्तान से ओरिजिनेट होता है और किस किस कंट्री से होकर इंडिया पहुँचते हैं? अफगानिस्तान और पाकिस्तान से होकर। Next question is Swachhata startup challenge was launched by. Swachhata startup challenge किसके द्वारा लॉन्च किया गया? Ministry of Jal Shakti, ministry of power, ministry of health या फिर ministry of housing and urban affairs.
स्वच्छता स्टार्टअप चैलेंज किसके द्वारा लॉन्च किया गया? इसका करेक्ट आंसर होगा option number D, that is ministry of housing and urban affairs. और ये partnership department of promotion of industry and internal trade और फिर एक फ्रांस का एजेंसी है डेवलपमेंट करके, उसके साथ मिलके ये ज्वाइंटली मिलके लॉन्च किया गया था। और ये किस मिशन के तहत है? ये भारत मिशन अर्बन 2.0 के तहत है, अंदर का दाता। Next question is corruption perception index is released by. Corruption perception index किसके द्वारा रिलीज किया जाता है? वर्ल्ड बैंक, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल या फिर यूनाइटेड नेशंस या फिर इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, that is Transparency International. और इसमें इंडिया का रैंक क्या है? इंडिया का रैंक भी पूछा जाता है, बीपीएससी में बहुत बार ऐसे क्वेश्चन आया है जिसमें डायरेक्ट रैंक पूछ लिया गया है। इसमें इंडिया का रैंक क्या है? 85, और पिछले साल कितना था? 86। अगर पिछले साल का पूछा गया तो 86, अगर इस साल का पूछा गया तो 85। और इसमें कितना स्कोर मिला है इंडिया को? That is 40। Next question is which statement is incorrect in terms of decentralised applications, जिसको डी एप्स भी बोला जाता है, डिसेंट्रलाइज्ड एप्लीकेशंस। इनमें से कौन सा कथन असत्य है डिसेंट्रलाइज्ड एप्लीकेशंस के रिगार्डिंग? ठीक है, ओके। पहला ऑप्शन है allow people to interact without need for third parties. ये क्या करता है? दो पीपल को इंटरेक्ट कराता है विदाउट थर्ड पार्टीज का इन्वॉल्वमेंट का, पहला ऑप्शन है। दूसरा exist and run on a blockchain network. तीसरा है इसका हायर कंप्यूटिंग पावर होता है। चौथा है more vulnerable to cyber attacks, मतलब साइबर अटैक्स होने का बहुत ही ज़्यादा चांस है। तो कौन सा ऑप्शन सही है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी। मैंने इनकरेक्ट टर्म्स पूछा था, इसमें ये more vulnerable to cyber attacks नहीं होगा, this is less vulnerable to cyber attacks. इसमें साइबर अटैक होने का चांस बहुत ही कम है। बाकी सब स्टेटमेंट बिल्कुल ही करेक्ट है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which among the following are not categories of Jeevan Raksha Padak? Jeevan Raksha Padak का इनमें से कौन सा कैटेगरीज नहीं है?
सर्वोत्तम जेआरपी जीवन रक्षा पदक, या फिर उत्तम जीवन रक्षा पदक, या फिर पुरुषोत्तम जीवन रक्षा पदक, या फिर सिर्फ जीवन रक्षा पदक। ये न्यूज में इसलिए था क्योंकि रिसेंटली प्रेसिडेंट का कंफर्मेशन मिल गया है इसमें, तो ये न्यूज में आया है। तो इसमें से कौन सा इसका जीवन रक्षा पदक का कैटेगरी नहीं है? सर्वोत्तम, उत्तम, पुरुषोत्तम या फिर जीवन रक्षा पदक। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number C, that is Purushottam Jeevan Raksha Padak. बाकी तीन इसका रियल कैटेगरी है, सर्वोत्तम, उत्तम और जीवन रक्षा पदक। जीवन रक्षा पदक अब क्या है? It is a series of awards are given to a person for meritorious act of human nature in saving the life of a person. किस लिए मिलेगा? अगर कोई किसी ह्यूमन बीइंग का अगर कोई लाइफ सेव करता है तो उसके लिए मिलेगा ये। और इसका तीन कैटेगरी है, मैंने बताया, सर्वोत्तम, उत्तम और जीवन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who was the first Indian queen to wage war against British East India Company? British East India Company के अगेंस्ट सबसे पहले भारतीय रानी कौन थी जो वार छेड़ी थी? दैट इज रानी अबक्का, या फिर वेलु नचियार, या फिर गुलाब कौर, या फिर दुर्गावती देवी। इसका करेक्ट आंसर है option number B, that is Velu Nachiyar. उस ये क्वीन ऑफ शिवगंगा थी। कहाँ की क्वीन थी? शिवगंगा। और रानी अबक्का जो है ये क्वीन ऑफ उलाल थी। वो कहाँ है? कर्नाटका में। और ये पुर्तगीज के अगेंस्ट फाउट करके उसको हरा दी थी। तो अगर पुर्तगीज के बारे में पूछा जाता तो रानी अबक्का आंसर हो जाता, ठीक है। और दुर्गावती देवी क्या की थी? He she provided safe passage to Bhagat Singh after the killing of John Saunders. मतलब भगत सिंह जब जॉन सॉन्डर्स को मारे थे उसके बाद ये उस, उनको रास्ता बताई थी भागने का। ओके, तो ये तीनों तीनों इम्पोर्टेंट है। वेलु नाचियार, रानी अबक्का, दुर्गावती देवी से भी क्वेश्चन आता है, बहुत बार पूछा जा चुका है बहुत सारे एग्जाम में, इसलिए ये सब आप याद रखें ज़रूर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Shri Milena Salvini recently passed away is related to which dance form? Shri Milena Salvini उनकी मृत्यु हो गई है, तो वो किस डांस फॉर्म से रिलेटेड है? कथकली, कथक, भरतनाट्यम या फिर सत्रिया?
इसका करेक्ट आंसर है option number A, that is Kathakali. कौन से डांस फॉर्म से रिलेटेड है? कथकली से। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। Consider the following statements about the non fungible tokens और एनएफटी, मतलब इसका शॉर्ट फॉर्म है एनएफटी। तो पहला ऑप्शन है unique cryptographic tokens that exist on a blockchain and can not be replicated, मतलब ये ब्लॉकचेन में होता है और इसे दोबारा यूज नहीं किया जा सकता। और दूसरा टर्म है use to represent real world items like art work and real estate. तीसरा टर्म है can be bought and sold like other property, मतलब इसको खरीद भी सकते हैं बेच भी सकते हैं जैसे दूसरे प्रॉपर्टी करते हैं। चौथा टर्म है use to represent individuals identities property rights and more. तो अब आते हैं ऑप्शन की तरफ। ये चार स्टेटमेंट हो गया, एक बार आप चारों स्टेटमेंट देख लीजिए अच्छे से, आप पॉज करके देख सकते हैं कि कहाँ पे कौन सा क्या स्टेटमेंट है, ठीक है। और ये रहा फोर्थ स्टेटमेंट और ऑप्शन है कौन सा ये चारों स्टेटमेंट में करेक्ट है, वन एंड फोर या फिर टू थ्री फोर या फिर टू थ्री या फिर वन टू थ्री फोर। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, चारों के चारों करेक्ट है। और नॉन फंजिबल टोकन्स क्या है? These are cryptographic assets on a blockchain with unique identification code, मतलब एक इसका आइडेंटिफिकेशन कोड होता है जो कि किसी दूसरे से मैच नहीं करता, and meta data that distinguish them from each other. और एक कोड होता है जो मेटा डाटा होता है जो एक दूसरे को अलग करता है, जिससे कि आसानी से इजीली पहचाना जा सके। Next question is which country will provide A T four weapon to Indian armed forces. इनमें से कौन सा देश भारत को इंडियन आर्म्ड फोर्स को ए टी फोर वीपन प्रोवाइड करेगा? फ्रांस, स्वीडन या फिर यूएसए या फिर इजराइल। तो इसका करेक्ट आंसर है option number B, that is Sweden. अब एटी फोर क्या है? It is an eighty four M M unguided anti armour weapon manufactured by Saab Bofors Dynamics. Saab Bofors Dynamics ये क्या का है? स्वीडिश कंपनी है। It is designed to be effective against tanks and combat vehicles. ये किसके लिए स्पेशली बनाया गया? टैंक्स और कॉम्बैट व्हीकल्स के लिए, लैंडिंग क्राफ्ट के लिए, हेलीकॉप्टर्स के लिए या फिर एयरक्राफ्ट और आर्मर्ड व्हीकल्स के लिए। Next question, national girl child day celebrated on. Recently announce किया गया था कि नेशनल गर्ल चाइल्ड डे मनाया जाएगा, तो ये किस दिन मनाया जाएगा? दस जनवरी, सत्रह जनवरी, चौबीस जनवरी या फिर उनतीस जनवरी?
तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, that is 24 January. National Girl Child Day celebrate, celebrated in India every year on January 24th। और ये कब इनिशिएट किया गया था? 2008 में by Ministry of Women and Child Development के द्वारा एंड गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। और किस लिए? In order to spread public awareness about inequities that girls face in Indian societies. Next question is, which port is known as Deendayal port? Deendayal port किस पोर्ट को बोला जाता है? इजी क्वेश्चन है, आप लोग को पता होगा जरूर, उम्मीद करते हैं कि आप लोग को सबको पता होगा। तो पहला ऑप्शन है कांडला पोर्ट, दूसरा है पारादीप पोर्ट, तीसरा है कोचिन पोर्ट, चौथा है तूतीकोरन पोर्ट। इसका करेक्ट आंसर है option number A, that is Kandla port. और ये क्यों न्यूज में था? It has crossed the 100 million metric tons milestone. मतलब ये अभी रिसेंटली क्रॉस किया 100 मिलियन मैट्रिक टन्स का। So it has become the first government sector major ports. इस कारण से, इस वजह से ये पहला गवर्नमेंट सेक्टर का मेजर पोर्ट बन गया to cross the mark in this fiscal year. Okay, तो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which country launches first ever national security policy 2022 to 2026? इनमें से कौन सा कंट्री रिसेंटली अपना पहला नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी लॉन्च किया गया था, किया है? और ये, अ, न्यूज में था। तो चलिए ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं। यूक्रेन, यूक्रेन, चाइना या फिर पाकिस्तान या फिर ईरान। पहला ऑप्शन है यूक्रेन, दूसरा है चाइना या फिर पाकिस्तान या फिर ईरान। तो इसका करेक्ट आंसर है दैट इज पाकिस्तान। इस पे बहुत से लोग आश्चर्य भी हुए थे कि रिसेंटली मतलब पाकिस्तान तो जाना जाता है, लेकिन रिसेंटली उसने नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी लॉन्च किया था। और ये किस लिए लॉन्च किया था? It places economic security as the core element of national security. उन्होंने बोला कि इकोनॉमिक सिक्योरिटी ज़्यादा ज़रूरी है और ये नेशनल सिक्योरिटी का कोर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आते हैं। Which is the only country that carries out forest assessment biennially? मतलब ओनली कंट्री कौन सा है इनमें जो फॉरेस्ट असेसमेंट जो होता है वो हर बाइनली रिलीज करता है। तो Australia, India, Brazil, China. Biennial, biennially मतलब हर 2 साल पे। इसका सही आंसर है इंडिया, हमारा प्यारा भारत।
और ये किसके द्वारा रिलीज किया जा-, जाता है? Union Ministry of Environment Forest and Climate Change. और Indian state of forest report 2021 recently release हुआ है। अब इसके बारे में जाके अच्छे से पढ़ लीजिए, क्योंकि इससे बहुत, इससे क्वेश्चन आने के बहुत सारे चांसेस हैं, चाहे बीपीएससी हो या यूपीएससी हो, 100% है कि इससे एक दो क्वेश्चन आएगा ही आएगा। तो मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Mass nesting of olive ridley turtle called. Olive ridley turtle का मास नेस्टिंग को क्या कहते हैं? ये द हिंदू में भी आया था, न्यूज़ में था ये। चाहे आप किसी भी एग्जामिनेशन का प्रिपरेशन कर रहे हैं, मैं जितना क्वेश्चन डिस्कस कर रहा हूँ सारे एग्जामिनेशन में किसी न किसी वे में ज़रूर ही आएगा। मैं या फिर मेरे एक्सप्लेनेशन से क्वेश्चन आ सकता है या फिर क्वेश्चन से डायरेक्ट भी आ सकता है। तो mass nesting of olive ridley turtle को क्या, क्या कहते हैं? जाइलोफेगा, यूसेंस, कैट्रोल या फिर अरिबडा। तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, that is Aribada. In a first olive, olive ridley turtle nest recorded at Tarkarli beach, Maharashtra. Tarkarli beach के पास पहला olive ridley turtle nest record किया गया और ये कहाँ है? महाराष्ट्र में। Next question, constitution prescribes how many days of minimum number of sittings of Lok Sabha state assemblies. भारतीय संविधान के अनुसार कम से कम कितना दिन लोकसभा स्टेट असेंबली का सीटिंग होना चाहिए? 100 दिन, 120 दिन, डजेंट प्रिस्क्राइब मतलब कॉन्स्टिट्यूशन में ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ, या फिर एक सौ वन एटी डेज। तो इसका करेक्ट आंसर है option number D, sorry option number C, that is constitution does not prescribe minimum number of sittings of Lok Sabha या फिर स्टेट असेंबली। इसी वजह से क्या हुआ, 2020 में अप्रोक्स ओनली 40 डेज लोकसभा का सिटिंग्स हुआ और फिर नेक्स्ट साल भी 53 या 58 के आसपास हुआ। ओके, मूव करते हैं next question. Under chips to startup programme how many high quality and qualified engineers will be trained? Chips to startup programme के अंतर्गत कितने हाई क्वालिटी और क्वालिफाइड इंजीनियर्स को ट्रेंड किया जाएगा? 1,50,000 या फिर 85,000 या फिर 95,000।
The correct answer is option number D, sorry option number C, that is 85,000। Nodal agency for the programme कौन है? सी डेस, जिसको क्या बोला जाता है? Centre for development of advance computing. और ये एक साइंटिफिक सोसाइटी है जो किसके अंदर ऑपरेट करता है? Ministry of electronics and information technology के अंतर्गत। ओके, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which is the only Pacific country with a constitutional monarchy? इनमें से कौन सा पैसिफिक कंट्री है जो इकलौता ऐसा देश है जहां कॉन्स्टिट्यूशनल मोनार्की है? Tonga, Fiji, Samoa, New Zealand. तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number A, that is Tonga. Tonga recently news में था, क्यों? क्योंकि यहाँ एक अंडर वाटर वोल्केनोज इरप्ट हुआ था। अंडर वाटर वोल्केनोज इरप्ट हुआ था टोंगा में। ओके गाइस, और ये कहाँ है? Tonga is a group of island और ये साउथ पैसिफिक ओशियन के पास है। ओके, मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Birju Maharaj is famous for which form of dance? Birju Maharaj किस फॉर्म ऑफ डांस के लिए फेमस है? कथकली, कथक या फिर भरतनाट्यम या फिर बिहू? इसका करेक्ट आंसर है option number B, that is Kathak. He brought Kathak to film industry and spread it at global level. मतलब फिल्म इंडस्ट्री में भी कथक लाने वाले यही इंसान थे और इसको विश्व स्तर पर भी इसका प्रचार प्रसार किए। Next question is world employment and social outlook trend 2020 report published by. World employment और सोशल आउटलुक रिपोर्ट किसके द्वारा पब्लिश, पब्लिश किया जाता है? UN, World Bank, Ministry of Social Justice and Empowerment या फिर ILO. ILO means International Labour Organization. इसका करेक्ट आंसर है option number D, that is International Labour Organization. और ये किस, ये रिपोर्ट क्या किस लिए? Details effects of COVID nineteen crisis on world of work. मतलब कोविड नाइन्टीन के कारण जो वर्क पे इफेक्ट पड़ा है उसका, अ, ये डिटेल्स प्रोवाइड करता है। Okay, next question is which country has built an artificial moon? इनमें से कौन सा कंट्री आर्टिफिशियल मून बिल्ड किया, बनाया? China, USA, Russia, UK.
इसका करेक्ट आंसर है option number A, that is China. और चाइना आर्टिफिशियल सन भी बनाया है। Okay, next question is Durand line border which two countries? Durand line कौन से दो कंट्री के बीच बॉर्डर करता है? अफगानिस्तान इंडिया, अफगानिस्तान पाकिस्तान, या फिर इंडिया चाइना, या फिर इंडिया बांग्लादेश। ये रिसेंटली न्यूज़ में था, मैं बताऊंगा आंसर बताने के बाद कि क्यों था। इसका करेक्ट आंसर है अफ-, अफगानिस्तान एंड पाकिस्तान। और न्यूज़ में इसलिए था क्योंकि तालिबान सोल्जर जो है वो वहाँ पर जो घेरा लगा हुआ था उसको तार जो था उसको उखाड़ के फेंकना शुरू कर दिए थे, इस वजह से ये न्यूज़ में था और ये क्वेश्चन आ सकता है। Next question is global cyber security outlook 2022 released by. Global cyber security outlook किसके द्वारा रिलीज किया गया? World Bank, UN, World Economic Forum या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर है option number C, that is World Economic Forum. Next question पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है coastal fisheries initiative challenge fund launched by. Coastal fisheries initiative challenge fund किसके द्वारा लॉन्च किया गया? World Bank, UN, World Economic Forum या फिर मिनिस्ट्री ऑफ पोर्ट्स। इसका करेक्ट आंसर होगा option number A, that is World Bank. It provide innovative solution to address the problem of overfishing. मतलब ये ओवरफिशिंग का, उम, सॉल्यूशन प्रोवाइड करता है। Okay, next question is leprosy disease caused by. Leprosy disease किसके कारण होता है? वायरस, फंगी, प्रोटोजोआ या फिर बैक्टीरिया। इसका करेक्ट आंसर है option number D, that is bacteria. It is a chronic infectious disease caused by mycobacterium leprae. Next question is Kala Utsav is an initiative by. Kala Utsav किसके द्वारा शुरू किया गया? Ministry of culture, ministry of education, ministry of defence या फिर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। इसका करेक्ट आंसर है option number B, that is ministry of education. और इसका एम क्या है? It aims to promote arts in education by nurturing and showcasing the artistic talent of school.
Next question is Amar Jawan Jyoti will be merged with. Recently news में था कि अमर जवान ज्योति को वहाँ से हटा के मर्ज किया जाएगा दूसरी जगह, तो वो क्या है? नेशनल वॉर मेमोरियल या फिर all, all India war memorial या फिर राजघाट या फिर शक्ति स्थल। तो इसका करेक्ट आंसर है option number A, national war memorial, जो कि इंडिया गेट से जस्ट बगल में ही है, वहीं पे उस अमर जवान ज्योति को वहाँ पे शिफ्ट करके लगा दिया जाएगा। और ये कब इस्टेब्लिश किया गया था? 1972 में, to mark India's victory over Pakistan in 1970 war. Next question is living root bridge is found in which state? Living root bridge कौन से स्टेट में पाया जाता है? और रिसेंटली ये हिंदू में आर्टिकल भी आया था इस। तो इस पहला ऑप्शन है सिक्किम, दूसरा है वेस्ट बंगाल, तीसरा है मेघालय, चौथा है हिमाचल प्रदेश। अगर आप current Affairs के प्रिपरेशन, अ, अच्छे तरीके से करना चाहते हैं तो डेली एक न्यूज़पेपर ज़रूर पढ़ें, उससे आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन भी और वोकैब भी स्ट्रॉन्ग होगा और फिर gk भी बढ़ेगा। बहुत सारे फ़ायदे हैं। तो ये क्वेश्चन का living root bridge is found in which state? Sikkim, West Bengal, Meghalaya, Himachal Pradesh. तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number C, that is Meghalaya. It is a Ficus elastica based suspension bridge within dense tropical rain forest of Meghalaya. एक प्रकार के ये रबर ट्री होता है जो आपस में, आपस में उलझकर एक पुल का निर्माण कर देते हैं, ब्रिज का। Okay, next question is operation Sard Hawa launched by. Sard Hawa operation किसके द्वारा लॉन्च किया गया? इंडियन आर्मी, सीआरपीएफ, सीआईएसएफ या फिर बीएसएफ। इसका करेक्ट आंसर है option number D, that is BSF. और ये राजस्थान में इंटरनेशनल बॉर्डर के पास लॉन्च किया गया to check the instances of infiltration due to the dense fog in the area. Move करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Digital payment index publish by. Digital payment index किसके द्वारा पब्लिश किया जाता है? आरबीआई, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस या फिर ministry of commerce and industry या फिर मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option number A, that is RBI. और ये किस लिए? It enables measurement of deepening and penetration of digital payments.
मूव करते हैं next question, which incorrect in terms of Pacific ring of fire. इनमें से कौन सा term Pacific ring of fire के गलत है, इसके टर्म में गलत है। तो पहला it is an area along Pacific Ocean, या फिर दूसरा home to about 90% of world's volcanoes, या फिर ऑलमोस्ट 90% ऑफ वर्ल्ड्स अर्थक्वेक अकर, या फिर tectonic plates create subduction zone. पहला है कि ये पैसिफिक जोन के अराउंड ये एरिया है पैसिफिक रिंग ऑफ फायर। दूसरा है कि ये यहाँ पर 90% ऑफ वर्ल्ड का वोल्केनोज है। तीसरा है यहाँ पर 90% वर्ल्ड का अर्थक्वेक भूकंप आता है, सबसे ज़्यादा 90% भूकंप यहीं होता है। चौथा है tectonic plates create subduction zone. इसका करेक्ट आंसर है, अब मैंने गलत पूछा था कि पैसिफिक रिंग ऑफ फायर के टर्म्स में कौन सा स्टेटमेंट गलत है, तो इसका करेक्ट आंसर है B, it is home to about 75% of world's volcanoes, ना कि 90%। ओके, मुझे उम्मीद है आप लोग को यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा और ये सारे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्ज़ाम के लिए बहुत ही कारगर साबित होंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, जय हिंद।